स्ट्राइक के एक साल पूरा होने के मौके पर air chief marshal RKS Bhadauria ने मिग 21 लड़ाकू विमान पर उड़ान भरी है। श्रीनगर एयरबेस पर इस वक्त मौजूद हैं, अपने एयर वॉरियर का हौसला बढ़ाने पहुँचे हैं। आ, सर, एक साल पूरा हो रहा है, किस तरह का संदेश खासतौर से जो एक साल पहले वायुसेना ने जो कारनामा कर दिखाया था, पाकिस्तान में घुसकर ऑपरेशन किया था, आज आपने खुद मिग 21 पर उड़ान भरी है,
मैं यहाँ आया हूँ 51 स्क्वाड्रन के साथ फ्लाई करने के लिए और uh, कुछ मिराजेस एंड सू थर्टीज़ ने जो ऑपरेशन में पार्ट लिया था वो भी यहाँ आए हैं, ज्वाइन किया है। एंड uh, मेरा संदेश पहले तो अपनी वायुसेना में ही है कि जो हमने किया है uh, वो बहुत अच्छा था। एंड इसी तरह से हमें ऑपरेशन ट्रेनिंग पे ध्यान रखना है, अपनी ऑपरेशन रेडीनेस पे ध्यान रखना है। एंड uh, एक तरह से एक साल ख़त्म होने के बाद मैं इन यूनिट्स के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करना चाहता था, फ्लाई करना चाहता था, इसलिए मैंने चूज़ किया कि मैं 51 स्क्वाड्रन के साथ फ्लाई करूँगा।
किस तरह का हौसला है आपके लोगों में? खासतौर से आपने मिग 21 लड़ाकू विमान पर उड़ान भरी है, जो पुराना विमान है, लेकिन पिछले साल विंग कमांडर अभिनंदन ने इसी विमान से, इसी एयरबेस से उड़ान भरकर पाकिस्तान के एफ सिक्सटीन को मार गिराया था।
इसलिए मैंने चूज़ किया कि मैं मिग 21 ट्रेनर में ही फ्लाई करूँ एंड उसका पर्पज़ यही था। ये हमारा सबसे पुराना विमान है, पर इसको जो लोग फ्लाई करते हैं एटीट्यूड और स्पिरिट मैटर करता है। उस समय भी जब 51 स्क्वाड्रन के पायलट्स ने एंगेज किया था और जब अभिनंदन ने एंगेज किया था, उनको पता था वो एडवर्सरी की टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटी, मिसाइल कैपेबिलिटी क्या है। बट जब हमारी एयर डिफेंस अलर्ट होता है एंड जब वो लॉन्च होते हैं किसी ऐसे दुश्मन पे, तो वो एंगेज करते हैं बेस्ट फॉर्म पॉसिबल में। इसलिए मैंने 51 स्क्वाड्रन के साथ फ्लाई किया है। एंड हौसला और ये एटीट्यूड वो मैटर करता है एंड वो बहुत ही बुलंद है।
आपके के साथ दो मिराज और सुखोई भी थे जिन्होंने उस ऑपरेशन में हिस्सा लिया था। अगर उस ऑपरेशन की बात करें, कितना सफल ऑपरेशन था, किस तरह से सारी एजेंसीज के साथ मिलकर एक पहली बार वायुसेना ने एक इस इतने बड़े ऑपरेशन को एक देश के अंदर घुसकर अंजाम दिया था।
ऑपरेशन बहुत ही सक्सेसफुल था और बहुत ही अहम था, you know, बहुत रीजंस के कारण। सबसे पहले गवर्नमेंट के डिसीजन के कारण, क्योंकि ये डिसाइड किया गया कि अब हम किसी भी टेररिस्ट अटैक को स्टेटस को की तरह नहीं देखेंगे। अगर एडवर्सरी ऑर्केस्ट्रेट करता है ऐसे कोई अटैक तो हम रिस्पॉन्ड करेंगे। तो वो एक बहुत बड़ा डिसीजन था। उसके बाद इंटेलिजेंस एजेंसीज के इनपुट्स पे जो टारगेट सिलेक्ट किया गया वो बहुत अहम था। हमें पता था किस लेवल के टेररिस्ट कहाँ ट्रेन हो रहे हैं एंड वो टारगेट सिलेक्शन बहुत अहम था। उसके बाद वो टारगेट तीनों डिफेंस सर्विसेज की जो कोऑपरेशन थी, उनकी रेडीनेस थी। आपको पता है तीनों सर्विसेज ने बोला हम कोई भी टारगेट लेने को तैयार हैं।
फिर वो टारगेट एयरफोर्स को दिया गया एंड आप जानते हैं हमने जब 26 को स्ट्राइक किया तो हमने टोटल सरप्राइज अचीव की। उनके जहाज अलर्ट पे थे, फिर भी हमारे पैकेज के आसपास कहीं नहीं पहुँचे और हमारा मिशन बिल्कुल सक्सेसफुल था। सो, कई रीजंस के कारण ये एक बहुत सक्सेसफुल मिशन था एंड ये रियली डिक्टेट करता है, you know indicate करता है हम हमारा एटीट्यूड आज की तारीख में क्या है। गवर्नमेंट डिसीजन लेंगे कि uh, ऐसे अटैक्स जब ऑर्केस्ट्रेट होते हैं तो उनका रिस्पांस दिया जाएगा और हम तैयार हैं हर तरह के रिस्पांस के लिए, हर टारगेट को टेक ऑन करने के लिए।
एक साल के बाद अगर हम हालात देखें, सेना कह रही है, सेना प्रमुख ने खुद कहा कि पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर में जो टेरर कैंप हैं वहाँ पर बड़ी संख्या में अभी आतंकी मौजूद हैं, बड़ी पाकिस्तानी सेना खुलेआम उनको मदद कर रही है घुसपैठ में, सीज फायर वायलेशन भी बढ़ा है। तो अभी जो हालात हैं उसमें उस, उनको कैसे आप देखते हैं और क्या उन हालात के बीच अगर दोबारा इस तरह की कार्रवाई वायुसेना को मौका मिलता है करने के लिए तो किस तरह से उसको अंजाम दिया जाएगा?
देखो, जो भी उनके टेररिस्ट कैंप्स जहाँ फिर से ट्रेनिंग हो रही है, कई कई जगह ट्रेनिंग बढ़ी है, ये सारी चीज़ें मॉनिटर की जा रही हैं हमारी एजेंसी से, हमारे पास उन सब की रिपोर्ट्स हैं एंड ये सब क्लोजली मॉनिटर होता है। तो ऐसा नहीं है कि हमें पता नहीं है वहाँ क्या हो रहा है। जब भी डिसीजन लेते हैं, जब भी कोई वो पुलवामा टाइप अगर कोई इवेंट होता है, तब ये डिसीजन लिया जाएगा कि क्या करना है at government level based on input from all agencies and उस समय जो भी टारगेट सिलेक्ट होता है उसके लिए हम फुल्ली तैयार हैं। हमारा आज की तारीख में ये सिचुएशन एयर पावर की काफ़ी बदली है। पहले एयर पावर सब कन्वेंशनल में यूज़ नहीं होता था एंड अब हमें हमेशा तैयार रहना है कि ऐसे टेररिस्ट अटैक के रिस्पांस में और सब कन्वेंशनल थ्रेट एनालिसिस में एयर पावर यूज़ हो सकती है। एंड जब वो डिसीजन लिया जाता है, we should be ready for any mission, any target, any depth. So वो हमारा काम है प्रिपेयर्ड रहना।
आने वाले दिनों में वायुसेना की ताकत को हम देखें तो इस साल एक बड़ा जो विमान है रफाल की हम बात करें वो वो इंडक्ट होगा, उससे कैसे हमारी ताकत बढ़ेगी, खासतौर से जो हमारे पड़ोसी मुल्क हैं, चाहे चीन की बात करें, पाकिस्तान के साथ जिस तरह का हमारा मुकाबला रहता है।
रफेल एक बहुत ही केपेबल जहाज़ है एंड जब रफेल का इंडक्शन ऑलरेडी हो गया है, बट हमारे अभी देश में पहुंचे नहीं है। चार जहाज़ मई के एंड में पहुंचेंगे, हमारे पायलट्स ऑलरेडी ट्रेन हो रहे हैं। एंड रफेल की capability in terms of technology, weapons, in terms of range of weapons, चाहे आप मिसाइल्स हो चाहे स्टैंड ऑफ वेपन्स हो, वो बहुत ज़्यादा है जो हमारी करंट कैपेबिलिटी है उसके हिसाब से। तो रफेल तो एक बिल्कुल गेम चेंजर होगा, हम पहले भी बोल चुके हैं। एंड जब वो हम इंटीग्रेट करेंगे अपने एग्जिस्टिंग एयरक्राफ्ट के साथ, सू थर्टी, मिराजेस, एंड जब इंटीग्रेटेड पैकेज होगा तो एक बहुत हमारे लिए एक नई शक्ति आएगी एयर डिफेंस कैपेबिलिटी में, ऑफेंसिव कैपेबिलिटी में, एंड उसको हम करेक्ट तरीके से यूज़ करेंगे।
एक आखिरी सवाल सर, बालाकोट एयर स्ट्राइक के बाद पाकिस्तान ने जो जवाबी हमला किया था, हालांकि बहुत नुकसान हमें नहीं पहुंचा पाया, हमारे बेसिस पे उसने अटैक किया। उस पूरे ऑपरेशन को अगर आप देखें तो क्या सबक भारतीय वायुसेना के को मिला और उन सबक से आगे वायुसेना किस तरह से तैयार होगी आने वाली चुनौतियों के लिए?
देखिए, जब हमने मिशन किया उसके बाद उसके बाद हमने अपना अलर्ट साउंड किया इंडियन एयरफोर्स के लिए। जब उन पाकिस्तान एयरफोर्स ने मिशन किया तब उन्होंने जितने भी बॉम्ब्स गिराए वो, वो एक भी टारगेट हिट नहीं हुआ। ज़रूरी बात यह है कि हम प्रिपेयर्ड थे। जब वो मिशन आए तो हमारे एयरक्राफ्ट ने एंगेज किया, उनको टाइम पे एंगेज किया ताकि वो हमारे सीमा में ना घुस पाएँ। उन्होंने बॉम्ब ज़रूर गिराए, बिकॉज बॉम्ब गिराने के लिए आज की तारीख में इस तरह के वेपन्स काफ़ी डिस्टेंस से गिरा सकते हैं। उन्होंने बॉम्ब गिराए एलओसी के काफ़ी पास, जो काफ़ी डिस्टेंस से गिरा सकते थे। सो बॉम्ब गिराना इतना अहम बात नहीं है, कोई भी कर सकता है, लेकिन टारगेट अचीव करना एंड टारगेट को हिट करना ज़रूरी है। तो उनको वो कोई भी टारगेट हिट नहीं कर पाए, वो अहम बात है।
क्या आप आगे तैयारियों को देखते हैं?
नहीं, हमारी तैयारी पूरी है। अभी आगे की तारीख में आ, कोई भी ऐसा टारगेट हमें मिलता है, कोई भी ऐसी सिचुएशन है जो सब कन्वेंशनल एरिया में हमको रिस्पॉन्ड करना है, भारतीय वायुसेना पूरी तैयार है।
बहुत धन्यवाद। Air chief marshal RKS Bhadauria वायुसेना प्रमुख का कहना है कि भारतीय वायुसेना की जो तैयारियां हैं वो बहुत मुकम्मल हैं और किसी भी चुनौती से, खासतौर से आने वाले दिनों में जब रफाल भारतीय वायुसेना का हिस्सा होगा, उससे भी भारतीय वायुसेना की मारक क्षमता कई कई गुना बढ़ेगी। और यहाँ पर खासतौर से श्रीनगर की बात की जाए, जहाँ से बालाकोट ऑपरेशन को अंजाम दिया गया था, वो वहाँ पर एयर वॉरियर्स का, वायुसेना के सभी कर्मियों का हौसला बुलंद है। कैमरामैन अजय सिन्हा के साथ मंजीत नेगी, श्रीनगर।